दिल्ली एनसीआर वालों की आज की सुबह बेहद तनावपूर्ण गुजरी। बच्चों को स्कूल भेजने के बाद जैसे ही माता पिता दूसरे कामों को निपटाने की तैयारी कर रहे थे, स्कूल से भेजे गए मैसेज ने उन्हें डरा दिया। दरअसल दिल्ली एनसीआर के सौ से ज्यादा स्कूलों को ईमेल भेजकर बम से उड़ाने की धमकी दी गई थी। ये ईमेल सुबह सुबह आया था, जिसके बाद स्कूलों ने तुरंत इसकी सूचना पुलिस को दी। आनन फानन में सभी स्कूलों में तलाशी अभियान चलाया गया। Police, bomb squad, dog squad और फायर ब्रिगेड की टीमों ने स्कूलों में पहुंचकर जांच पड़ताल की।
दिल्ली एनसीआर के स्कूलों को जो धमकी भरा मेल मिला है, उसमें जिस मेल आईडी से भेजा गया है उसमें शब्द लिखा है S A W A R I M Sawarim at the rate mail dot R U. ये वो मेल आईडी है जिसकी जांच की जा रही है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जांच में पता चला है कि जो ये शब्द स्वारिम है ये सलील अल स्वारिम शब्द का एक हिस्सा है। सलील अल स्वारिम का सीधे सीधे कनेक्शन I S I S से है।
एक तरफ सर्च अभियान चल रहा था तो दूसरी तरफ स्कूल मैनेजमेंट ने अभिभावकों को संदेश भेजकर बच्चों को घर ले जाने की गुजारिश की, जिसके बाद अभिभावकों के बीच खलबली मच गई। वो बच्चों को घर ले जाने के लिए स्कूल पहुंचने लगे।
बहुत हो गया, अचानक से एकदम से वो अफवाह फैल गई ना, इसकी वजह से ज़्यादा जाम हो गया।
बहुत ज़्यादा भीड़ भड़ाका हो रखा है। इनकी जो बैग्स वैग्स है वो भी लॉक कर दिए गए हैं।
अच्छा, तो इसलिए पैदल लेकर आई आप, गाड़ी नहीं जा पा रही है?
तो कल मिलेंगे। हाँ, गाड़ी आगे खड़ी हुई है, बहुत दूर से पैदल चल के आना पड़ रहा है।
अचानक से आना पड़ा और स्कूल वाले छुट्टी नहीं कर रहे, कह रहे हम हैं और यहाँ पे कोई ऐसा थ्रेट भी नहीं है। तो मैंने कहा नहीं, आप मेरी बेटी को भेज दीजिए।
हमें मैसेज आया था व्हाट्सएप पर कि कुछ बॉम्ब का थ्रेट है, तो बच्चों को बस से डिपार्ट कर दिया जाएगा नाइन फिफ्टीन पर। पर हम लोग यहाँ नोएडा में थे तो हमने कहा एक बार चेक कर लेते हैं, तो यहाँ अफरा तफरी में हमने बच्चों को पिकअप कर ही लिया है।
Bomb threats in the school, so इसके लिए वो स्कूल इवैक्यूएट कर रहे हैं और बच्चों को पिकअप करने के लिए उन्होंने मैसेज डाला था प्राइवेट कम्यूटर्स के लिए। बाकी जो बस वाले बच्चे हैं वो स्कूल बस से ही जा रहे हैं।
स्कूली बच्चों और उनके अभिभावकों में खौफ की वजह थी धमकी भरे ईमेल में इस्तेमाल की गई नफरती भाषा। इसमें लिखा गया था, हमारे दिल में जिहाद की आग है, हमारे हाथों में जो लोहा है वो हमारे दिलों को गले लगाता है। इंशाअल्लाह हम उसे हवा के जरिए भेजेंगे और तुम्हारे शरीर के टुकड़े टुकड़े कर देंगे। हम तुम्हें आग की लपटों में झोंक देंगे, तुम्हारा दम घुट जाएगा। अल्लाह ने इसके लिए हमारे भीतर आग पैदा की है। काफिरों, इंशाअल्लाह तुम इसी आग में हमेशा के लिए जल जाओगे।
काफ़ी स्कूल्स में आज ये ईमेल आया है और कल कुछ हॉस्पिटल्स में भी आया था, तो उस पर अलग से काम चल रहा है। इस प्रकार काफ़ी स्कूल्स में कॉल आई है, हमारे ऑफिसर सब जगह मुस्तैदी से चेक कर रहे हैं, इवैक्यूएट भी कर रहे हैं।
हालांकि स्कूलों की गहन जांच के बाद कुछ भी संदेहास्पद नहीं मिला, जिसके बाद उन स्कूल प्रशासन ने राहत की सांस ली जिन्हें धमकी भरे ईमेल भेजे गए थे। गृह मंत्रालय ने कहा कि यह झूठी धमकी हो सकती है, लिहाजा अभिभावकों को घबराने की जरूरत नहीं है।
पैनिक कंट्रोल के लिए तो हम आपके थ्रू और बाकी मीडिया चैनल्स के थ्रू हम लोगों को जागरूक कर रहे हैं कि हमने इस कॉल्स को, जितनी भी कॉल्स आई उनको बहुत सीरियसली लेते हुए हर जगह थॉरो चेकिंग की है, लेकिन कहीं भी कुछ नहीं मिला है। और अगर इसका टाइमिंग देखें तो सभी स्कूल्स को इकट्ठा किया है और कहीं कुछ नहीं मिला है, तो इसका लगता है कि ये किसी ने पैनिक क्रिएट करने के लिए ही ये तकनीक अपनाई है।
delhi police इंटरपोल की मदद से ईमेल की जांच में जुट गई है। शुरुआती जांच से पता चला है कि सभी स्कूलों को एक ही जैसी ईमेल भेजी गई। धमकी भरे ईमेल भेजने के लिए भी एक ही मेल आईडी का इस्तेमाल किया गया। सूत्रों के मुताबिक सभी स्कूलों को ईमेल भेजने के लिए एक ही आईपी एड्रेस भी इस्तेमाल हुआ और धमकी भरे ईमेल रशियन सर्वर की मदद से भेजे गए। दिल्ली के उपराज्यपाल विनय सक्सेना ने दिल्ली पुलिस कमिश्नर से पूरे मामले में डिटेल रिपोर्ट मांगी है।
delhi police ने अभी पता कर लिया है कि ये मेल्स कहाँ से आ रहे हैं, जांच चल रही है। मैं इतना ही सिर्फ कहना चाहूँगा कि जो कल्प्रिट्स हैं बख्शे नहीं जाएंगे, उनको बहुत सख्त सज़ा मिलेगी जिन्होंने भी दिल्ली में अमन चैन को तोड़ने की कोशिश की है।
जांच एजेंसियों ने धमकी भरे ईमेल भेजने में किसी संगठन का हाथ होने से भी इनकार नहीं किया है। delhi police की साइबर टीम ईमेल वाली साजिश को सुलझाने में जुट गई है। पुलिस सूत्रों के मुताबिक ये जरूरी नहीं है कि सभी मेल रूस से स्कूलों को भेजी गई हों। ये साजिश भारत में बैठकर भी की जा सकती है। यानी अभी पुख्ता तौर पर यह कहना सही नहीं होगा कि ईमेल वास्तव में रूस से ही आया था। बच्चों को डराने की साजिश चाहे किसी की भी हो, delhi police दावा कर रही है कि वो बच नहीं पाएगा।